अब उन चारों विधियों में से पहली विधि का लक्षण प्रस्तुत करते हैं और कह रहे हैं कि तत्र कर्म स्वरूप मात्र बोधको विधि उत्पत्ति विधि ही। ठीक है, तत्र माने उन चारों विधियों में से कर्म स्वरूप मात्र बोधको, जो विधि केवल कर्म के स्वरूप का बोध कराती है उस विधि को उत्पत्ति विधि कहते हैं। ठीक है, अब कर्म स्वरूप मात्र बोधक का मतलब क्या है? ठीक है, मतलब जो विधि केवल मुख्य क्रिया का ही विधान करती है, केवल मुख्य क्रिया के बारे में ही, उसके स्वरूप के बारे में ही बताती है। ठीक है, मुख मात्र मुख्य क्रिया जो मुख्य कर्म है उसके बारे में ही बताती है, उसकी बोधक जो होती है उसे उत्पत्ति विधि कहते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि चारों विधियों में से जो मुख्य क्रिया के बारे में, मुख्य कर्म के बारे में जो बताती है वो उत्पत्ति विधि हुई, और बाकी की जो विधियां हैं वो इस मुख्य विधि से रिलेटेड जो अन्य कार्य हैं उनसे संबंधित होंगे। तो बाकी की तीन विधियां मुख्य क्रिया से संबंधित उसके अंतर्गत आने वाले जो अन्य कार्य हैं उनके बारे में बताएगी, और उत्पत्ति विधि जो है वह मुख्य क्रिया के बारे में उस, लेकिन मात्र उस मुख्य क्रिया के बारे में, उसके स्वरूप के बारे में ही बताएगी। ठीक है, उदाहरण देते हैं, कहते हैं यथा अग्निहोत्रम जुहोति। ठीक है, अग्निहोत्रम जुहोति यह एक विधि वाक्य है, यह एक यह एक उत्पत्ति विधि है। ठीक है, और इसमें उत्पत्ति विधि की दो खासियत हैं। पहली खासियत तो ये है कि यह मात्र कर्म के स्वरूप का बोध कराती है, और दूसरी खासियत इसकी ये है कि अत्र च विधौ कर्मणः, इस उत्पत्ति विधि में कर्मणः करणत्वेन अन्वयः। ठीक है, कर्म का करण रूप में अन्वय होता है। अब जब हमने कारक पढ़े हैं तो कारक में हम देखते हैं कि कर्म किसे कहते हैं, कि कर्ता का क्रिया के द्वारा जिस चीज़ को पाना ईप्सिततम होता है, जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा चाहना चाहता है, सबसे ज़्यादा पाना चाहता है, उस उसे उसकी कर्म संज्ञा होती है। ठीक है, जैसे मोहन विद्यालय जाता है, इसमें मोहन हो गया कर्ता, जाता है होगी क्रिया, और मोहन जो है वो जाने की क्रिया द्वारा किसे प्राप्त करना चाहता है, विद्यालय को, तो विद्यालय हो जाएगा कर्म। ठीक है, तो इस विधि में क्या होता है कि जो कर्म है वह करण के रूप में अन्वित होता है, उसका अन्वय करण के रूप में होता है। करण किसे कहते हैं? क्रिया की सिद्धि में जो सबसे ज़्यादा सहायक होता है उसे करण कहते हैं, साधन को ही करण कहते हैं। ठीक है, साधक तमम करणम। ठीक है, अब यहाँ पर और करण में होती है तृतीया विभक्ति, कर्म में होती है द्वितीया विभक्ति। तो इस विधि में जो कर्म से रिलेटेड पद होगा, कर्म संज्ञक जो पद होगा जिसमें द्वितीया विभक्ति होगी, उसे अन्वय जब हम करेंगे उसका तो करण के रूप में करेंगे। तो अग्निहोत्रम में द्वितीय विभक्ति थी, लेकिन जब हम इसका अन्वय करेंगे, जब हम इसका अर्थ निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तृतीया हो जाएगी, इसमें करण रूप में हो जाएगा। और क्या होगा, अर्थ क्या बन जाएगा, अग्निहोत्र होमेन इष्टम भावयेत, कि अग्निहोत्र नामक होम के द्वारा, हवन के द्वारा इष्ट का संपादन करें। ठीक है, अपने इच्छित कार्य को संपादित करें, इति माने इस प्रकार, ऐसा। ठीक है, अब यहाँ पर पूर्व पक्षी क्या करता है, वह एक प्रश्न उपस्थापित करता है। ठीक है, शास्त्र में दो पक्ष होते हैं, जब वादी को अपनी बात को प्रस्तुत करना होता है, अपने सिद्धांत को, तो पूर्व पक्षी के माध्यम से, ठीक है, वह विपक्ष के मत को स्थापित करता है और फिर उसके प्रश्न का उत्तर देकर अपने सिद्धांत को प्रस्तुत करता है, अपने सिद्धांत की सिद्धि करता है। तो यहाँ पर पूर्व पक्षी एक प्रश्न करता है कि वो कहता है कि याग के दो रूप होते हैं। आपने जो कहा कि अग्निहोत्रम जुहोती, यह एक उत्पत्ति विधि का वाक्य है, इसमें उत्पत्ति विधि है, तो हम कहते हैं कि इसमें उत्पत्ति विधि नहीं है। कैसे? वो कह रहा है कि ननु माने निश्चित रूप से यागस्य द्वे रूपे, याग के, यज्ञ के दो रूप होते हैं। ठीक है, यज्ञ के रूप को यदि हम, आपने कहा कि कर्म मात, कर्म के स्वरूप का बोधक जो होता है उसे उत्पत्ति विधि कहते हैं। अब कर्म जो है यज्ञ है और उस यज्ञ के दो ही रूप हो सकते हैं, या तो द्रव्य होगा या देवता होगा। ठीक है, या तो कोई देवता उसका, देवता का स्वरूप का वर्णन वहाँ पर किया जाएगा तब जाके वह उत्पत्ति विधि होगी, या किसी द्रव्य के स्वरूप का का वर्णन वहाँ पर होगा या उपयोग प्रयोग वहाँ पर किया जाएगा तो वहाँ पर उत्पत्ति विधि होगी। ठीक है, लेकिन जब हम सुनते हैं अग्निहोत्रम जुहोती, अग्निहोत्रम जुहोती जब हम यह वाक्य सुनते हैं और आप कह रहे हैं इसमें उत्पत्ति विधि है, तो इसमें तो हमें किसी भी तरह के रूप का श्रवण नहीं हो रहा है, न तो इसमें किसी देवता का रूप का वर्णन है और ना ही किसी द्रव्य का वर्णन है, क्योंकि अग्नि कोई देवता है लेकिन अग्निहोत्र कोई देवता नहीं है, अग्निहोत्र तो यज्ञ है। तो इसमें ना तो किसी देवता का वर्णन है, के स्वरूप का वर्णन है, न ही किसी द्रव्य के स्वरूप का वर्णन है, तो इसमें रूप का श्रवण नहीं है, रूप अश्रवणे, रूप के श्रवण न होने के कारण कथम उत्पत्ति विधि, इसमें उत्पत्ति विधि कैसे हो सकती है? और इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि अग्निहोत्र शब्दस्य तु तत्प्रख्य न्यायेन नामधेयत्वादिति। ठीक है, क्योंकि अग्निहोत्र शब्द जो है यह किसी देवता या द्रव्य का नाम नहीं है। ठीक है, यह तो नामधेय है, मतलब किसी संज्ञा का नाम है, लेकिन किसकी संज्ञा? किसी यज्ञ की संज्ञा। कह रहे हैं कि तत्प्रख्य न्यायेन, तत् माने वह, वह शब्द जो है, वह शब्द प्रख्य माने जिस अर्थ का बोध कराता है, ठीक है, उसी का वह बोधक होता है। तो अग्निहोत्र शब्द जो है वह किसी देवता का बोध नहीं करा रहा है, वह किसी यज्ञ का बोध करा रहा है। तो यज्ञ का बोध कराने के कारण, किसी याग का बोधक होने के कारण अग्निहोत्र शब्द जो है वह किसी याग, याग का बोधक, किसी यज्ञ का बोधक है, न कि किसी देवता का। ठीक, क्यों? क्योंकि यह तत्प्रख्य न्याय से जो शब्द जिस अर्थ का बोध कराता है वह उसी अर्थ का बोधक होता है, उसी वस्तु का वह बोधक होता है। तो अग्निहोत्र शब्द हमें किसी याग का ज्ञान करा रहा है, किसी यज्ञ का बोध करा रहा है, तो अग्निहोत्र शब्द जो है वो एक यज्ञ का बोधक तो हो सकता है, यज्ञ का नाम तो हो सकता है, नामधेयत्व माने नाम, ठीक है, यह तो किसी यज्ञ का नाम तो हो सकता है, लेकिन यह किसी द्रव्य का या किसी देवता का नाम नहीं है और इसी वजह से इसमें उत्पत्ति विधि नहीं हो सकती। तो यहाँ पर सिद्धांति जो है वह बोलता है कि नहीं, जो आप ऐसा कह रहे हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि रूप अश्रवणे अपि, रूप के श्रवण न होने पर भी अस्य उत्पत्ति विधित्वात्, इसका उत्पत्ति विधि होना निश्चित है। ठीक है, भले ही इसमें रूप का, द्रव्य और देवता के रूप का श्रवण नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी यह एक उत्पत्ति विधि है, फिर भी यह वाक्य उत्पत्ति विधि हो सकता है। और इसीलिए हो सकता है कि यदि आप यह नियम बना लें, आपने आपसे किसने कहा कि द्रव्य और देवता के स्वरूप का वर्णन होगा तभी वह उत्पत्ति विधि होगी, ठीक है, यदि ऐसा होता, अन्यथा रूप श्रवणत्वात् श्रवणात्, यदि रूप के श्रवण होने से ही उत्पत्ति विधि होती तो दधना जुहोती, यह जो एक विधि है इसमें भी उत्पत्ति विधि का लक्षण घटित हो जाता। दधना जुहोती यह जो विधि वाक्य है यह भी उत्पत्ति विधि कहलाई जाती, लेकिन दधना जुहोती जो है वह उत्पत्ति विधि नहीं है, वह तो एक गुण विधि है। अग्निहोत्रम जुहुयात स्वर्ग काम है, इस मुख्य विधि की, इस उत्पत्ति विधि की गुण विधि है, गुण के स्वरूप का बोध करा रही है। इसीलिए आपका जो यह कहना है कि द्रव्य और देवता के रूप का वर्णन होने के कारण उत्पत्ति विधि नहीं हो सकती, तो यह गलत है, क्योंकि यदि द्रव्य या किसी देवता का वर्णन के रूप का वर्णन करने पर ही उत्पत्ति विधि होती तो दधना जुहोती, दधना दधि जो है वो एक द्रव्य है, और द्रव्य का, द्रव्य के स्वरूप का वर्णन होने के कारण या द्रव्य का यहाँ पर नाम होने के कारण यह उत्पत्ति विधि हो जाती, लेकिन यह उत्पत्ति विधि नहीं है, यह तो एक गुण विधि है, इसलिए आपका कहना जो है वो गलत है। यदि हम आपकी बात मान लेंगे तो यहाँ पर भी उत्पत्ति विधि होने का दोष हो जाएगा। तथा च अग्निहोत्रम जुहोति इति वाक्यम अनर्थकम स्यात्, और अग्निहोत्रम जुहोति यह जो विधि वाक्य है यह अनर्थक हो जाएगा, और अनर्थक वाक्य वेद में हम नहीं मान सकते कि वेद में कोई वाक्य अनर्थक होगा, ऐसा वाक्य जिसका कोई अर्थ ही ना हो, बिना बात के कोई वाक्य दे दिया हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो अग्निहोत्रम जुहोति वाक्य ही नहीं रहेगा, यह अनर्थक वाक्य हो जाएगा यदि हम आपकी बात को मान लें, ठीक है। और जहाँ पर गुण विधि है वहाँ पर उत्पत्ति विधि होने का दोष भी हो जाएगा, ये भी डर बना रहेगा। तो आपका कहना जो है वो गलत है, ऐसा नहीं है। अब अगली जो विधि है वो है विनियोग विधि, और विनियोग विधि का लक्षण बताते हुए कहते हैं कि अंग प्रधान संबंध बोधको विधि ही विनियोग विधि ही, ठीक है। कि अब प्रधान माने होता है अंगी, ठीक है, अंग और अंगी, अंगी माने वह जिसका अंग होता है, माने शरीर है वह हो गया अंगी, और हाथ पैर मुंह कान ये हो गए अंग। ठीक है, तो वही यहाँ पर बता रहे हैं कि प्रधान का अर्थ है अंगी और अंग शब्द यहाँ पर दिया हुआ है, तो अंग और अंगी के संबंध का बोधक, बोधक माने ज्ञापक या ज्ञान कराने वाला या ज्ञान कराने वाली जो विधि होती है। ठीक है, अंग माने गुण, अंगी माने प्रधान, तो अंग और अंगी के संबंध का ज्ञान कराने वाली विधि को विनियोग विधि कहते हैं। ठीक है, जिस विधि के द्वारा अंग अंगी के संबंध का ज्ञान होता है वह विधि विनियोग विधि कहलाती है। उदाहरण देते हैं, यथा दधना जुहोति इति, यह एक विनियोग विधि है। सही तृतीयया प्रतिपन्नांग भावस्य दधनो होम संबंधम विधत्ते। ठीक है, दधनो हो अंग भावस्य, ठीक है, दधि दधना जो पद है इसका अंग भाव होना, यह विधत्ते माने यह हमें पता चलता है, इस चीज का विधान करता है कौन, तृतीयया, तृतीया विभक्ति से युक्त होना। तो इस दधना पद का तृतीया विभक्ति से युक्त होना यह बताता है, यह प्रतिपन्न करता है कि दधना पद जो है वह अंग है। ठीक है, और अंगी क्या है, होम, जो मुख्य होम है, हवन है, ठीक है, याग है जो मुख्य, उसे हम अंगी कहेंगे। ठीक है, तो दधना जो कि तृतीया विभक्ति से युक्त पद है ये हो गया अंग, और जो होम है, मुख्य हवन है, वह हो गया अंगी। ठीक है, तो इन दोनों के ही संबंध का बोध यहाँ पर जो करा रही है ये हो गया अंग, और जुहोती जो कि होम का बोध करा रहा है, मुख्य क्रिया का बोध करा रहा है, ये हो गया अंगी। तो अंग और अंगी के संबंध का बोध ही जो विधि करा रही है उस विधि को हम कहेंगे विनियोग विधि। ठीक है, और दधना जुहोती इस पद का अर्थ क्या निकला, ठीक है, इस, इस पद का क्या अर्थ करेंगे, दधना होमम भावयेत। ठीक है, मतलब दधि के द्वारा होम को संपन्न करें, यह इसका अर्थ निकलता है। ठीक है, तो हम सीधी सी बात यहाँ पर ये समझे कि दधना जुहोती में विनियोग विधि है, और यह विनियोग विधि इसलिए है क्योंकि यह अंग और अंगी के संबंध का बोध हमें यह करा रही है, और अंग और अंगी के संबंध का बोध कराने वाली विधि को विनियोग विधि कहते हैं। ठीक है, जैसे कि दधना जुहोती, इस दधना जुहोती में जो तृतीया विभक्ति से युक्त पद है दधना, यह हमें यह बताता है कि दधना जो है, दधि जो है वह अंग है और होम जो है वह अंगी है। ठीक है, अब यहाँ पर कह रहे हैं कि गुण विधौ च धात्वर्थस्य साध्यत्वेन अन्वयः।
ठीक है, विनियोग विधि का दूसरा नाम ही गुण विधि है। तो इस गुण विधि में, इस विनियोग विधि में धात्वर्थस्य साध्यत्वेन अन्वयः। धात्वर्थ क्या हुआ? धातु माने क्रिया। क्रिया क्या है? जुहोती, हवन, ठीक है। तो उस हवन, वह हवन जो है वह साध्यत्वेन अन्वय, उसका अन्वय साध्य के रूप में होता है। ठीक है, हमें दधि के द्वारा क्या सिद्ध करना है? मुख्य कार्य क्या है? हवन करना है। तो हवन क्या हो गया? हमारा साध्य हो गया। जिस कार्य को हमें सिद्ध करना है वो हो गया साध्य। किस चीज़ के द्वारा करना है? दधना। दधना हो गया हमारा साधन, करण। ठीक है, तो दधना जुहोती में, दधना जो है वो साधन है और जुहोती जो है वो साध्य है। साध्य जुहोती में क्योंकि यह क्रिया है, धातु है, इसलिए इसे कहेंगे हम धात्वर्थ। तो धातु का जो अर्थ निकलेगा, मतलब क्रिया जो होगी, वह जो होगा साध्य के रूप में अन्वित होगा। इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं कि गुणविधि में धात्वर्थ जो होगा, मुख्य क्रिया जो होगी, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर हवन करना है, वह साध्य होगा, वह साध्य के रूप में अन्वित होगा। ठीक है, क्रिया का साध्य, साध्य रूप में अन्वय होना कहाँ होता है? गुणविधि में होता है। लेकिन क्वचित आश्रयत्वेन अपि, कहीं कहीं पर यह स्थिति भी हो जाती है कि वह धात्वर्थ आश्रय के रूप में भी अन्वय अन्वित होने लगता है। कहीं कहीं पर धात्वर्थ का अन्वय आश्रय के रूप में भी होता है। अब उसका उदाहरण यहाँ पर दे रहे हैं। मुख्य रूप से साध्य के रूप में होता है, लेकिन कहीं कहीं पर आश्रय के रूप में भी होता है। और उदाहरण उसका दे रहे हैं कि यथा दधनेन्द्रिय कामस्य जुहुयात, ठीक है, मतलब इंद्रिय कामस्य दधना जुहुयात, मतलब इंद्रिय काम जो है, इंद्रियों के सुखों को प्राप्त करने चाहता है जो, वह दधना जुहुयात, दधि से हवन करे। ठीक है, अब यहाँ पर कह रहे हैं कि दधि क्या है? करण है, और जुहुयात क्या है? मुख्य क्रिया है। ठीक है, साध्य है हमारा। तो जुहुयात पद जो है वस्तुतः साध्य है। ठीक है, लेकिन अब क्योंकि दधना यहाँ पर दध, दधनेन्द्रिय कामस्य जुहुयात में जो दधि में करणत्व आ गया, दधिकरणत्व आ गया, ठीक है, साधनत्व आ गया, क्योंकि दधिकरण है उसका, तो दधिकरणत्व जब इसमें आ गया तो दधिकरणत्व क्या हो जाएगा? घटत्व या पटत्व की तरह एक धर्म हो जाएगा। ठीक है, जैसे घटत्व एक धर्म है, पटत्व एक धर्म है, मनुष्यत्व एक धर्म है, पशुत्व एक धर्म है, उसी तरह से दधिकरणत्व भी एक धर्म है। और दधिकरणत्व जब एक धर्म है तो धर्म कभी भी अकेला नहीं रह सकता, इसको किसी धर्मी की आवश्यकता होती है। जैसे अंग कभी अकेला नहीं रह सकता, उसे कभी अंगी की आवश्यकता पड़ती है, उसी तरह धर्म को भी एक धर्मी की आवश्यकता पड़ती है, एक आश्रय की आवश्यकता पड़ती है, एक अधिकरण की आवश्यकता पड़ती है। तो दधिकरणत्व हो गया धर्म, तो इसका धर्मी कौन बनेगा, कौन होगा? ठीक है, कौन है धर्मी जिसमें दधिकरणत्व नाम का धर्म रहेगा? तो तच्च किन्निष्ठम इति आकांक्षायाम, तो वह दधिकरणत्व नामक धर्म जो है किन निष्ठम, किसमें निष्ठ है, किसके आश्रय में रह रहा है, किस धर्मी में रह रहा है, इति आकांक्षायाम, यह आकांक्षा होने पर सन्निधि प्राप्त, जो उसके सबसे समीप में जो प्राप्त है उसका आधार वो क्या है, होम, हवन है, ठीक है, जुहुयात जो कि क्रिया है हमारा धात्वर्थ, ठीक है, तो यह जो है होम जुहोती, यह धात्वर्थ जो है ये वहाँ पर आश्रय के रूप में अन्वित हो जाएगा, उस दधिकरणत्व नामक धर्म के आश्रय धर्मी के रूप में अन्वित हो जाएगा, ठीक है। तो मुख्य रूप से यह साध्य के रूप में अन्वित होता है, लेकिन कभी-कभी यह आश्रय के रूप में भी अन्वित हो जाता है।